चोपड़ा एजुकिसन यूटूब चैनल पर मैं हरसा ही चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों MCC ने इस्टे वेकनसी राउंड के लिए सेडूल जारी कर दिया है इस्टे वेकनसी राउंड के लिए रेजिस्टेशन और पेमेंट 4 जनवरी शे 6 जनवरी 2021 के बीच में है जिन कंडिडेट ने MCC के 1, 2 और मोपप राउंड में रेजिस्टेशन नहीं किया था और वो इस्टे वेकनसी राउंड में पार्टिस्पेट करना चाते हैं तो उनके लिए ये सुनेरा अवसर है वो पार्टिस्पेट कर सकते हैं जिन्होंने इन तीन रॉण्ड में पहले रेजिस्टेसन कर रखा है उनको फ्रेज्टेसन करने के आउशकतर नहीं है MCC ने इस्टे वेकंसी राउंड के लिए रेजिस्टेसन का ये मोकाप पहली बार दिया है तो एक बार हम इसका सेडूल देख लेते हैं तो जो MBBS admission की date है वो 15 जनवरी 21 तक extend कर दी गई है फ्रेस registration और payment इस्टे vacancy round के लिए 4 जनवरी से 6 जनवरी के बीच में registration दोपेर 12 बजे तक कर सकते हैं आप और payment दोपेर 3 बजे तक कर सकते हैं इसमें इसके बाद में जो vacancy है वो institute को transfer कर दी जाएंगी 6 जनवरी 2021 को और एक list भी MCC द्वारा जारी कर दी जाएगी 10 टाइम की यानि कि जितने vacancy हैं उनसके 10 से multiply करके एक list जारी की जाएगी MCC द्वारा और वो institute को भेज दी जाएगी 7 जनवरी 2021 को इसके बाद में जो physical reporting होगी यानि कि institute में इस्टे vacancy round के लिए ये 7 से 15 जनवरी के बीच में होगी यानि कि अलग-अलग institute का अलग-अलग timing होगा ये लेकिन ये 7 से 15 जनवरी के बीच में ये timing होगा अब इसमें admission लेने के लिए आप जिस institute में admission लेना चाते हैं उसमें आपको present होना होगा सभी 19 aims की stay vacancy round की counselling aims नियो डेवली दवारा करवाई जाएगी और इसकी website पर आपको schedule मिल जाएगा हलांकि ये पहले 30 डिसंबर 2020 था लेकिन अभी इसको postpone कर दिया है ये इसी MCC के schedule के according ही ये schedule होगा तो आप इसकी aims की website चेक करते रहें और 19 aims में जितने भी वेकेंट सीटे होंगे उनके लिए stay vacancy round MCC New Delhi शोरी aims New Delhi दवारा करवाया जाएगा इसके बाद में जिपमर के दोनों campus जिपमर क्राइकल और पुडूचेरी की condition में जिपमर पुडूचेरी दवारा ये schedule जारी किया जाएगा उसका schedule आप चेक कर लें और उसके schedule के मताबिक आप stay vacancy round में participate करें इसके अलावा बी एचिव का अपना अलग से टाइम दिया जाएगा और एम यू का भी अलग से टाइम दिया जाएगा dimmed university में आप जिस university में admission लेना चाते हैं stay vacancy round में उसकी vacancy seat देखके उस university में आपको वहाँ present होकर admission लेना होगा 7-15 के बीच में तो सभी dimmed university के आप एक बार site पर देख लें कि उनका stay vacancy round की date क्या रखी गई है ये 7-15 के बीच में short time है इसी के बीच में ये stay vacancy की institute by date रखेंगे dimmed university की condition में तो इस प्रकार से stay vacancy round का schedule आ चुका है अगर आपको कही seat नहीं मिली है आपके nearby marks हैं तो आप stay vacancy round में आप participate कर सकते हैं बाके update के साथ मैं आप से फिर मैं मिलूँगा तब तक के लिए आप से लेता हूँ विदा जैहिंग